ओम शांती मीठे बच्चे आज की मूरली 5 सितंबर 2024 दिन गुरुवार की संपूर्ण मूरली मीठे बच्चे तुम्हें यहां प्रवरित्ती मार्ग का लव मिलता है क्योंकि बाप दिल से कहते हैं मेरे बच्चे बाप से वर्षा मिलता है यह लव देहधारी गुरु नहीं दे सकते प्रश्न जिन बच्चों की बुद्धी में ग्यान की धाणा है शुरूर बुद्धी हैं उनकी निशानी क्या होगी उत्तर उन्हें दूसरों को सुनाने का शौक होगा उनकी बुद्धी मित्र संबंधियों आदी में भटकेगी नहीं शुरूर बुद्धी जो होते हैं वह पढ़ाई में कभी उबासी आदी नहीं लेंगे स्कूल में कभी आखे बंद करके नहीं बैठेंगे जो बच्चे तवाई होकर बैठते जिनकी बुद्धी इधर उधर भटकती रहती वह ज्यान को समझते ही नहीं उनके लिए बाप को याद करना बड़ा मुश्किल है ओम शान्ती यह है बाप और बच्चों का मेला गुरू और चेले अथवा शिश्यों का मेला नहीं है इन गुरू लोगों की दृष्टी रहती है कि यह हमारे शिश्य हैं अथवा फालोवर्स वा जिग्यासु हैं हलकी दृष्टी हो गई न वह उस दृष्टी से ही देखेंगे आत्मा को नहीं वह देखते हैं शरीरों को और वह चेले भी देहभिमानी होकर बैठते हैं उनको अपना गुरू समझते हैं दृष्टी ही वह रहती है कि हमारा गुरू है गुरू के लिए रिगार्ड रखते हैं यहां तो बहुत फर्क है यहां बाप ही बच्चों का रिगार्ड रखते हैं जानते हैं इन बच्चों को पढ़ाना है यह स्रिष्टी चक्र कैसे फिरता है बेहत की हिस्ट्री जॉग्राफी बच्चों को समझानी है उन गुरूओं की दिल में बच्चे का अल्व नहीं होगा बाप के पास तो बच्चों का बहुत ल्व रहता है और बच्चों का भी बाप पर ल्व रहता है तुम जानते हो बाबा तो हमको स्रिष्टी चक्र का ज्यान सुनाते हैं वह क्या सिखाते हैं? आधाकल्प शास्त्र आदी सुनाते, भप्ती के कर्मकांड करते, गायत्री संध्या आदी सिखाते रहते हैं यह तो बाप आया हुआ है, अपना परिचय दे रहे हैं हम बाप को बिलकुल नहीं जानते थे सर्वव्यापी ही कह देते थे कभी भी पूछो परमात्मा कहा है, तो जट कहेंगे वह तो सर्वव्यापी है तुम्हारे पास मनुष्य जब आते हैं, तो पूछते हैं, यहां क्या सिखाया जाता है? बोलो, हम राज्योग सिखाते हैं, जिससे तुम मनुष्य से देवता अर्थात राजा बन सकते हो और कोई सत्सन ऐसा नहीं होगा जो कहे हम मनुष्य से देवता बनने की शिक्षा देते हैं देवताएं होते हैं सत्युग में, कलियुग में हैं मनुष्य अब हम तुमको सारे स्रिष्टी चक्र का राज समझाते हैं, जिससे तुम चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे और फिर तुमको पावन बनने की बहुत अच्छी युक्ती बताते हैं ऐसी युक्ती कभी कोई समझा न सके यहां है सहज राज्योग पाप है पतित पावन वह सर्वशक्तिमान भी है, तो उनको याद करने से ही पाप भस्न होंगे क्योंकि योग अगनी है न तो यहां नई बात सिखलाते हैं यह ज्यान मार्ग है ज्यान सागर एक ही बाप होता है ज्यान और भक्ती अलग-अलग है ज्यान सिखाने लिए बाप को आना पड़ता है क्योंकि वही ज्यान का सागर है वह खुद आकर अपना परिचय देते हैं कि मैं सबका बाप हूँ ब्रहमा द्वारा सारी स्रिष्टी को पावन बनाता हूँ पावन दुनिया है सत्युग पतित दुनिया है कलियुग तो सत्युग आदी कलियुग अंत का यह है संगमिग इनको लीप युग कहा जाता है इसमें हम जंप मारते हैं कहा पुरानी दुनिया से नई दुनिया में जंप मारते हैं वह तो सीड़ी से आहिस्ते आहिस्ते नीचे उतरते आए यहां तो हम छीची दुनिया से नई दुनिया में एकदम जंप मारते हैं सीधा चले जाते हैं उपर पुरानी दुनिया को छोड़ हम नई दुनिया में जाते हैं यहां है बेहत की बार बेहत की पुरानी दुनिया में धेर मनुष्य है नई दुनिया में तो बहुत थोड़े मनुष्य होते हैं जिसको स्वर्ग कहा जाता है वहां सब पवित्र रहते हैं कलियोग में हैं सब अपवित्र अपवित्र रावन बनाते हैं यह तो सबको समझाते हैं कि तुम अब रावन राज्य अथ्वा पुरानी दुनिया में हो असल में रामराज्य में थे जिसको स्वर्ग कहा जाता था फिर कैसे 84 का चक्र लगाकर नीचे गिरे हो, सो तो हम बता सकते हैं जो अच्छे समझदार होंगे वह जट समझेंगे जिसको बुद्धी में नहीं आएगा, वह तो तवाई के मिसल इधर उधर देखते रहेंगे अटेंशन से सुनेंगे नहीं कहते हैं ना तुम तो जैसे तवाई हो सन्यासी लोग भी जब कथा बैठ सुनाते हैं तो कोई जुटका खाते हैं या अटेंशन और तरफ रहता है तो अचानक उनसे पूछते हैं क्या सुनाया बाप भी सबको देखते रहते हैं कोई तवाई तो नहीं बैठे हैं अच्छे शुरूर बच्चे जो होते हैं वह पढ़ाई में कभी उबासी आदी नहीं लेंगे स्कूल में कभी कोई आँखे बंद करके बैठें यह तो काईदा नहीं कुछ भी ज्यान को समझते नहीं बाप को याद करना उन्हों के लिए बड़ा मुश्किल है फिर पाप कैसे कटें शुरूर बुद्धी तो अच्छी रीती से धारण कर औरों को सुनाने का शौक रखते हैं ज्यान नहीं है तो बुद्धी मित्र संबंधियों के तरफ भटकती रहती है यहां तो बाप कहते हैं और सब कुछ भूल जाना है पिछाडी में कुछ भी याद ना आए बाबा ने सन्यासियों आदी को देखा हुआ है जो पक्के ब्रहमा ज्यानी होते हैं सवेरे ऐसे बैठे बैठे ब्रहमा महतत्व को याद करते करते शरीर छोड़ देते हैं उनके शान्ती का प्रवाह बहुत होता है अब वह ब्रहमा में लीन तो हो न सके फिर भी माता के गर्ब से जन्म लेना पड़ता है बाप ने समझाया है वास्तव में महात्मा तो श्रीकृष्ण को कहा जाता है मनुष्य तो बिगर अर्थ समझे ऐसे ही कह देते हैं बाप समझाते हैं श्रीकृष्ण है संपूर्ण निर्विकारी परंतु उनको सन्यासी नहीं देवता कहा जाता है सन्यासी कहनावा देवता कहना उनका भी अर्थ है यह देवता कैसे बना? सन्यासी से देवता बना बेहद का सन्यास किया फिर चले गए नई दुनिया में वह तो हद का सन्यास करते हैं बेहद में जा न सकें हद में ही पुनरजन्म लेना पड़े विकार से बेहत का मालिक बन न सकें राजारानी कभी बन न सकें क्योंकि उन्हों का धर्म ही अलग है सन्यास धर्म देवी देवता धर्म नहीं है बाप कहते हैं मैं अधर्म विनाश कर देवी देवता धर्म की स्थापना करता हूं विकार भी अधर्म है ना, इसलिए बाप कहते हैं, इन सबका विनाश और एक आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करने मुझे आना पड़ता है भारत में जब सत्युग था तो एक ही धर्म था, वही धर्म फिर अधर्म बनता है अब तुम फिर से आदी सनातन देवी देवता धर्म स्थापन कर रहे हो, जो जितना पुरुशार्थ करेंगे उतना उच्पद पाएंगे अपने को आत्मा निश्चय करना है भल ग्रिहस्त व्यवहार में रहो, उसमें भी जितना हो सके उठते बैठते यह पक्का करो जैसे भक्त लोग सवेरे उठकर एकांत में बैठ माला जबते हैं, तुम तो सारे दिन का हिसाब निकालते हो फलाने समय इतनी याद रही, सारे दिन में इतना समय याद रही, टोटल निकालते हो वह तो सवेरे उठकर माला फेरते हैं, भल कोई सच्चे भक्त नहीं होते हैं कईयों की बुद्धी तो बाहर कहा कहा भटकती रहती है अभी तुम समझते हो भक्ती से फाइदा कुछ भी नहीं मिलना है यह तो है ज्यान जिससे बहुत फाइदा होता है अभी तुम्हारी है चड़ती कला बाप घड़ी-घड़ी कहते मनमनाभव गीता में भी अक्षर है परन्तु उसका अर्थ कोई भी सुना नहीं सकेंगे जवाब देने आएगा नहीं वास्तव में उसका अर्थ लिखा हुआ भी है अपने को आत्मा समझ देह के सब धर्म छोड मामेकम याद करो भगवान वाच है ना परन्तु उनकी बुद्धी में है श्रीकृष्ण भगवान वह तो देहधारी पुनर्जन में आने वाला है ना उनको भगवान कैसे कह सकते हैं तो सन्यासी आदी किसी की भी द्रिष्टी बाप और बच्चों की नहीं हो सकती है भल गांधी जी को बापू जी कहते थे परन्तु बाप बच्चे का संबंध नहीं कहेंगे वह तो फिर भी साकार हो गया ना तुमको तो समझाया है अपने को आत्मा समझो इसमें जो बाप बैठा है वह है बेहत का बापू जी लौकिक और पारलौकिक दोनों बाप से वर्सा मिलता है बापू जी से तो कुछ भी नहीं मिला अच्छा भारत की राजधानी वापस मिली परन्तु यह वर्सा तो नहीं कहेंगे सुख मिलना चाहिए ना वर्से होते ही हैं दो एक हद के बाप का, दूसरा बेहत के बाप का ब्रहमा से भी कोई वर्सा नहीं मिलता है भल सारी प्रजा का वह पिता है, उनको कहते हैं ग्रेट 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 ग्रैंट फादर वह खुद कहते हैं मेरे से तुमको कुछ भी वर्सा नहीं मिलता जबकि यह खुद कहते हैं मेरे से वर्सा नहीं मिल सकता तो उस बापुजी से फिर क्या वर्सा मिल सकेगा कुछ भी नहीं अंग्रेश तो चले गए अभी क्या है भूख हर्ताल, पिकेटिंग, स्ट्राइक आदी होती रहती, कितनी मारा मारी होती रहती है कोई का डर नहीं है बड़े-बड़े आफिसर्स को भी मार देते हैं सुख के बजाए और दूख खहे तो बेहत की बात यहां ही है बाप कहते हैं पहले थले, तो यह पक्का निश्चे करो कि हम आत्मा है, शरीर नहीं बाप ने हमको एडाप्ट किया है, हम एडाप्टेट बच्चे हैं तुमको समझाया जाता है बाप ज्यान का सागर आया है और स्रिष्टी चक्र का रास समझाते हैं दूसरा कोई समझा न सके बाप कहते हैं देह सहित देह के सब धर्मों को भूल मामेकम याद करो सतो प्रधान जरूर बनना पड़ेगा यह भी जानते हो पुरानी दुनिया का विनाश तो होना ही है नई दुनिया में बहुत थोड़े होते हैं कहा इतनी करोडो आत्माएं और कहा 9 लाक इतने सब कहा जाएंगे अब तुम्हारी बुद्धी में है कि हम सब आत्माएं उपर में थी फिर यहां आई है पार्ट बजाने आत्मा को ही एक्टर कहेंगे आत्मा एक्ट करती है इस शरीर के साथ आत्मा को आर्गंस तो चाहिए ना आत्मा कितनी छोटी है 84 लाख जन्म है नहीं हर एक अगर 84 लाख जन्म ले फिर पाठ रिपीट कैसे करेंगे याद नहीं रह सकता स्मृती से बाहर चला जाए 84 जन्म भी तुमको याद नहीं रहते भूल जाते हूं अब तुम बच्चों को बाप को याद कर पवित्र जरूर बनना है इस योग अगनी से विकर्म विनाश होंगे यह भी निश्चय है बेहद के बाप से बेहद का वर्सा हम कलपकलप लेते हैं अब फिर स्वर्गवासी बनने के लिए बाप ने कहा है कि मामे कम याद करो क्योंकि मैं ही पतित पावन हूँ तुमने बाप को पुकारा है ना तो अब बाप आये हैं पावन बनाने पावन होते हैं देवता, पतित होते हैं मनुष्य पावन बनकर फिर शांतिधाम में जाना है तुम शांतिधाम जाना चाहते हो या सुखधाम आना चाहते हो? सन्यासी तो कहते हैं सुख काग विष्टा के समान है, हमको शांती चाहिए तो वह सत्यूग में कभी आ नहीं सकेंगे सत्यूग में था प्रवरित्ती मार्ग का धर्म देवताएं निर्विकारी थे, वही पुनरजन्म लेते-लेते पतित बनते हैं अब बाप कहते हैं निर्विकारी बनना है स्वर्ग में चलना है तो मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप कट जाएं उन्य आत्मा बन जाएंगे फिर शान्तिधाम सुखधाम में जाएंगे वहां शान्ती भी थी, सुख भी था अभी है दूख भढ़ाम फिर बाप आकर सुखधाम की स्थापना करते हैं दूख भढ़ाम का विनाश चित्र भी सामने है बोलो अभी तुम कहां खड़े हो? अभी है कलियुक का अंत विनाश सामने खड़ा है बाकी जाकर थोड़ा टुक्रा रहेगा इतने खंड तो वहां होते नहीं यह सब वर्ड की हिस्ट्री जोग्राफी बाप ही बैठ समझाते हैं यह पाठशाला है भगवान वाच पहले फले बाप का परिचय देना पड़ता है अभी कलियुग है फिर सत्युग में जाना है वहां तो सुख ही सुख होता है एक को याद करना वह है अव्यभिचारी याद शरीर को भी भूल जाना है शांतिधाम से आये हैं फिर शांतिधाम में जाना है वहां पतित कोई जान न सके बाप को याद करते करते पावन बन तुम मुक्तिधाम में चले जाएंगे यह अच्छी रीती बैठ समझाना पड़ता है आगे इतने सब चित्र थोड़े ही थे बिगर चित्र भी नच्छेल में समझाया जाता था इस पाठशाला में मनुष्य से देवता बन जाना है यह है नई दुनिया के लिए नौलेज वह बाप ही देंगे ना तो बाप की दृष्टी रहती है बच्चों पर हम आत्माओं को पढ़ाते हैं तुम भी समझाते हो बेहद का बाप हमको समझाते हैं उनका नाम है शिव बाबा सिर्फ बेहद का बाबा कहने से भी मूझ जाएंगे क्योंकि बाबाएं भी बहुत हो गए है मिनिस्पाल्टी के मेर को भी कहते हैं बाबा बाप कहते हैं मैं इसमें आता हूँ तो भी मेरा नाम शिव ही है मैं इस रथ द्वारा तुमको नौलेज देता हूँ, इनको एडाप्ट किया है इनका नाम रखा है प्रजापिता ब्रह्मा इनको भी मेरे से वर्सा मिलता है अच्छा मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्यसार एक अभी पुरानी दुनिया से नई दुनिया में जंप देने का समय है इसलिए इस पुरानी दुनिया से बेहत का सन्यास करना है इसे बुद्धी से भूल जाना है दो पढ़ाई पर पूरा अटेंशन देना है स्कूल में आँखे बंद करके बैठना यह काईदा नहीं है ध्यान रहे पढ़ाई के समय बुद्धी इधरुधर न भटके उबासी न आए जो सुनते जाएं वह धारण होता जाए वर्दान रुहानी नशे द्वारा पुरानी दुनिया को भूलने वाले स्वराज्य सो विश्वराज्य अधिकारी भव संदुमित पर जो बाप के वर्षे के अधिकारी हैं वही स्वराज्य और विश्वराज्य अधिकारी बनते हैं आज स्वराज्य है कल विश्व का राज्य होगा आज कल की बात है, ऐसी अधिकारी आत्मा रूहानी नशे में रहती है और नशा पुरानी दुनिया सहज भुला देता है अधिकारी कभी कोई वस्तु के, व्यप्ति के, संसकार के अधीन नहीं हो सकते उन्हें हद की बातें छोड़नी नहीं पड़ती, स्वत छूट जाती है स्लोगन हर सेकेंड, हर श्वास, हर खजाने को सफल करने वाले ही सफलतामूत बनते हैं